हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन, शीतकालीन अवकाश का गृह कार्य। कक्षा है बच्चों तीसरी, तिथि है तीन जनवरी 2022। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो बच्चों आज का विषय है प्रकृति से प्रेम। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करें। अब पहला प्रश्न है, बीज की मदद से पौधों को किस प्रकार से उगाया जाता है? तो बच्चों बीज की मदद से हम पौधे किस प्रकार से उगाते हैं? तो बच्चों आप सभी यहाँ पे ध्यान देंगे। बीज को सबसे पहले हम क्या करते हैं, बीज को मिट्टी में दबाकर उसमें खाद और पानी देते हैं, ठीक है, पानी देते हैं, जिसमें बीज का अंकुरण हो जाता है हो जाता है और बीज से पौधा बन जाता है। अब देखिए बच्चों, एक बीज है, बीज को हमने क्या किया, मिट्टी में दबाया, ठीक है, ये बीज है, इसे हमने मिट्टी में दबाया और इसमें खाद और हमने पानी दिया तो उसका अंकुरण होना शुरू हो गया। देखो इस तरह से इसकी जड़ें आने लग गई, फिर ये धीरे धीरे मिट्टी से बाहर निकलने लगा, ठीक है, फिर इसकी पत्तियां आने लगी और धीरे धीरे ये इतना बड़ा हो गया, ठीक है। तो एक बीज क्या हुआ, पौधा बन गया। अगला प्रश्न है बच्चों, जानवर और पक्षियों के लिए पेड़ पौधे किस तरह उपयोगी होते हैं? तो बच्चों किस तरह उपयोगी होते हैं, तो आप सभी यहाँ लिखेंगे, जानवरों और पक्षियों के लिए पक्षियों के लिए पेड़ पौधे पेड़ पौधे इंसानों की तरह ही उपयोगी हैं, क्योंकि पेड़ पौधों से जानवरों और पक्षियों को पक्षियों को शुद्ध वायु, छाया, भोजन और आश्रय मिलता है। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप सभी इसका उत्तर लिखेंगे कि जिस तरह से बच्चों मनुष्य के लिए ज़रूरी होता है, ठीक उसी प्रकार पेड़ पौधे पक्षियों और जानवरों के लिए भी ज़रूरी होता है। अगले है बच्चों गतिविधि, घर में पड़े किसी अनुपयोगी गमले या डिब्बे में पौधा उगाएँ। तो बच्चों आप सभी अपने घर में कोई भी अनुपयोगी गमला या डब्बा है तो उसमें पौधा उगाएँगे। देखिए पहले गमले में मिट्टी डालेंगे, ठीक है, फिर उसमें बीज डालेंगे, फिर उसमें आप पानी डालेंगे, फिर धीरे धीरे आप देखेंगे कि उसमें पौधा उगना शुरू हुआ और धीरे धीरे उसमें कोई फल या सब्जी भी आने लगेंगी। अगला है बच्चों पौधों पर एक कविता या गीत याद करें और गाएँ। तो आप सभी को इस पे गीत याद करना है, ठीक है। अगला है बच्चों दिनांक 6 जनवरी 2022 विषय परिवार। अब बच्चों परिवार विषय पे हम यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है, प्रश्न हल करेंगे। तो पहला है बच्चों प्रश्न, आपके परिवार में कुल कितने सदस्य हैं, उनका नाम और आपके साथ उनके संबंध का लिखें। तो बच्चों आप सभी अपने परिवार के साथ रहते हैं, ठीक है। तो आप सभी को क्या करना है बच्चों, आप सभी को अपने परिवार में कुल कितने सदस्य हैं यहाँ बताना है। तो जैसे मेरे परिवार में, मेरे परिवार में कुल चार सदस्य हैं, ठीक है। उनका नाम और आपके साथ उनका संबंध का नाम लिखें। जैसे उनका नाम मैंने लिखा मोहनलाल, ये मेरे क्या है, पिताजी हैं, ठीक है।
गीता देवी, ये मेरी माताजी है। ठीक है। राकेश, ये मेरा भाई है। और मैं खुद स्वयं यहाँ लिखूँगी रेणुका, मैं यहाँ खुद स्वयं। ठीक है, इस तरह से आप सभी को यहाँ लिखना है। अगला है बच्चों, आप घर के कामों में अपनी माँ की मदद कैसे करते हैं? तो देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको बताना है कि आप अपने घर में अपने माता पिता की मदद किस तरह से करते हैं, घर के क्या-क्या काम करते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे मैं छोटे भाई बहन का ध्यान रखती हूँ या ध्यान रखकर दुकान या बाज़ार से सामान लाकर घर की साफ सफाई करके आदि काम करके मैं अपनी माँ की मदद करती या करता हूँ। ठीक है बच्चों, जो जो कार्य आप करते हैं आप सभी यहाँ लिखें। अगला है बच्चों गतिविधि, अपने माता पिता दादा दादी से बात करें और उन खेलों का सूचीबद्ध करें जो वे बचपन में खेला करते थे। तो बच्चों आप सभी अपने माता पिता से पूछेंगे, दादा दादी से पूछेंगे कि वो बचपन में कौन-कौन से खेल खेला करते थे, जैसे गिल्ली डंडा, बैट बॉल, स्टापू, छुपम छुपाई, लंगड़ी टांग आदि। इस तरह के खेल बच्चों वो खेला करते थे। तो आप सभी यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। अगला है बच्चों, अपने परिवार वृक्ष का चित्र बनाएँ। तो बच्चों आप सभी को अपने परिवार वृक्ष का, यानी आपके परिवार में जो जो सदस्य है उन सभी का चित्र चिपकाना है एक पेड़ बना करके और इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।